हेलो फ्रेंड्स तो आप लोगों के कहने पर मैं चॉपर का एक और वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। बहुत ही यूज़फुल वीडियो है, एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो ये वीडियो मेरा, ये जो ब्लेड्स है ना, इसको शार्प कैसे करें, जो वेजिटेबल्स है हमारी कट नहीं हो रही हैं लेकिन घूमता है और कटिंग नहीं हो पाती हैं, उसके ऊपर है ये वीडियो। तो इसको आप कैसे घर पर ही repair कर पाएंगे फ्रेंड्स, तो इसके लिए वीडियो आपको पूरा एंड तक देखना है। बिना एक पैसा दिए आप घर पर कैसे repair कर पाएंगे इस चॉपर को, तो देख लीजिए। तो उसके लिए ये ब्लेड्स हम निकाल लेते हैं अपने चॉपर की, और ये देख सकते हैं चॉपर एकदम ठीक है और अच्छे से काम भी कर रहा है। बस इसकी ब्लेड्स है ना, जो हम वेजिटेबल्स काटते हैं तो वो कट नहीं हो रही हैं, घूम तो बराबर रहा है ये। तो चलिए इसको हम एकदम से शार्प कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने देखिए एक पत्थर का छोटा सा टुकड़ा ले लिया है। आप और ये आपको रास्ते पर ही या फिर किसी के मकान का काम चल रहा है वहाँ से आप ले सकते हैं, बहुत आसानी से रास्ते में ही डला मिल जाएगा, नहीं तो आपको। तो इस तरीके का आपको पत्थर का टुकड़ा ले लेना है। अब इसी से हम अपने जो चॉपर की ब्लेड्स है ना, उसको इतना शार्प कर लेंगे फ्रेंड्स कि आपकी वेजिटेबल्स फटाफट से कटती चली जाएंगी। तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा तिरछा करते हुए इसको इस तरीके से लगा करके हमको आगे पीछे करना है। जो हमारी ब्लेड्स है ना, एकदम से पैनी धार वाली हो जाएंगी और जिससे वेजिटेबल्स बहुत आसानी से कटेंगे फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं इसकी जो धार है एकदम पैनी हो गई है। दोनों साइड से आपको इसी तरीके से करना है और सभी प्लेट्स को आप कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान है फ्रेंड, और लेकिन थोड़ा सावधानी से करिएगा क्योंकि इसकी धार बहुत अच्छे से लग चुकी है। और अपनी उंगलियों को थोड़ा बचा करके इसी तरीके से सारी ब्लेड्स को हम इसी तरीके से लगा लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड, हम दूसरी वाली को भी अब इसी तरीके से पैना करेंगे। तो इससे फ्रेंड्स क्या है ना, जो वेजिटेबल्स है हमारी जल्दी से कट भी होंगी और बहुत जल्दी काम होगा। और इस तरीके से आप अपने चाकू या फिर हैसिया जो भी आपके पास है, इस तरीके से उसकी धार को पैना कर सकते हैं। तो ये है ना फ्रेंड्स बहुत ही आसान। अगर आपको इस तरीके का पत्थर नहीं मिलता है तो आपको मैं एक और तरीका बताने वाली हूँ। तो इसके लिए फ्रेंड्स वीडियो में बने रहिएगा, स्किप नहीं करिएगा। मैं नहीं चाहती आपकी ये ज़रूरी काम की जो टिप्स मैं बता रही हूँ कहीं छूट जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो ब्लेड्स को मैंने इसी पत्थर से अच्छे से पैना कर लिया है और एक प्लेट्स को मैं एक और तरीके से मैं आपको शार्प करना बताऊंगी। एक और तरीके से आप कैसे इसको पैना कर सकते हैं। तो अब पत्थर को हम हटा देते हैं, उसकी जगह हम ले आते हैं जो हमारे घर में आसानी से मिल जाता है, वो है हमारा कप, जिसे हम चाय पीते हैं फ्रेंड्स। उस कप को आपको ले लेना है, उसको हम उल्टा करके रख देंगे और इसके जो आप किनारे देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, इसी से हम जो अपनी धार है ना उसको पैना करेंगे। और याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये थोड़ा सावधानी से आप करिएगा। और इस तरीके से हम साइड से इसे इस तरीके से घिसेंगे और ये देखेंगे आप फ्रेंड्स कि इतनी तेज़ी से जो धार है हमारी पैनी हो जाती है। सारी प्लेट्स को आप इस तरीके से भी पैना कर सकते हैं। तो इसमें ये आप देख सकते हैं स्टील का थोड़ा सा ये घिसने से लग चुका है। तो ये काम करती है ट्रिक, आप ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स एक बार। तो अगर आपको ये मेरी टिप अच्छी लगी है फ्रेंड्स तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये धार हमारी कितनी पैनी हो चुकी है। तो वेजिटेबल्स काटने के लिए एकदम तैयार है। तो इस तरीके की आप जुगाड़ लगा करके अपने घर के पैसे और समय दोनों को ही बचा सकते हैं।
तो।
तो गारंटी है मेरी फ्रेंड्स, ये आपकी जो प्लेट्स हैं एकदम पैनी धार वाली हो जाएंगी, जिससे आपकी वेजिटेबल्स कट होने लगेंगी। और जैसे ही आपका चॉपर घूम रहा है और वेजिटेबल्स कट नहीं हो रही है तो इसके बाद से आपकी वेजिटेबल्स भी कट होंगी। तो ऐसे फ्रेंड्स आप अपना चॉपर एकदम घर पर ही repair कर पाएंगे। तो ऐसी आसान और यूज़फुल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा चैनल को। तो ऐसी आसान वीडियोस फ्रेंड्स मैं आप लोगों के लिए लेकर आती रहती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो चॉपर है एकदम बराबर काम कर रहा है। तो आप आज ही अपना चॉपर इस तरीके से repair करिए और अगर कोई समस्या होती है फ्रेंड्स तो कमेंट में आप मेरे से पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके ज़रूर जाइएगा। Thank you for watching.